उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री योगी आधित्यनात ने बीते दिन थल सेना, नौ सेना और वायो सेना के उपकर्णों से योगत तीन दिवसिय सश्रस्त्र बल महोत्सव का उत्गाटन किया। इस दोरान लाइव डिस्पले में अत्याधुने कुपकर्णों की क्षमताओं का प्रदर्शन किया गया। कि थल सेना, वायो सेना और नौ सेना के एक जुट प्रयासों का ही परिणाम है कि आज हमारे देश की सीमाई सुरक्षित हैं और आज हम हर चुनौती का सामना कर सकते हैं। कि ये ध्यान रखना चाहिए कि हमारे सशस्त्र बल सिर्फ एक रक्षा सनरचना नहीं है बलकि ये हमारे देश की सुरक्षा की एक मजबूत नियू भी है। पहरा कमांडो का सौर्य, पूर कारवाई, सेना के प्रसिक्सित, स्वान दस्ते का अधितिय प्रदर्शन और घुड सवार दल का भी उतक्रिष्ट टेनिंग हम लोगों ने जहां या देखा है वहीं आदुनिकतब, कामबेट ड्रोन और स्वाम ड्रोन की तागत या आज हमारी सेना को दुनिया की एक पेसेवर तक्सता का प्रतीक बनाती है। इस कारेक्रम में तीनों सेनाओं द्वारा जॉइंट मेंसिप और इंटीग्रेशन के माद्यम से जो बेहतरीन तालमेल का समनवे प्रस्तुत किया गया है। वो हमारी सेन्य भलों की बढ़ती भी सेन्य ताकत के साथ ही राश्तिय सुरक्षा तहांचे के प्रती 140 करोड भारत्वासी को आस्वस्त भी करती है। थल सेना, वाई सेना और नो सेना के एक चुठो कर कारे करने का ये पैणान है। कि आज हमारे देश की सीमाएं सुरक्षित हैं और हम हर चुनोदी का मुकाबला कर सकते हैं। हमें यात रखना चाहिए कि हमारे ससस्त्रबल केवल एक रक्सा धाचा मात्र नहीं। बलकि या हमारी रास्ट की सुरक्षा की एक मजबूत नियू भी है। हमारे बीर जवान अपने जान की परवा के वगर देश की सेवा में तत्पर रहते हैं। वे इसीले रास्ट नायक के रूप में आम जन्मानस के मन में सम्मान प्राप्त करते हैं। हमें गर्व है कि हमारे पास ऐसे सक्सम और समर्पित सेना है जो देश की सुरक्षा हर इस्तिती में करने में सक्सम है। भारत के बहत्तुर सेनिकों की सजक्ता का ही पेड़ाम है। कि आज विप्रीत प्रस्तितियों के बापजूद भारत पूरी मजबूती के साथ अपनी सीमाओं की सुरक्षा करने और बड़े से बड़े खडियंत्र को विफल करने में सक्सम है। हमारे बहत्तुर जवानों का सौर और प्राक्रम एक सो चालीस करोड भारत वासियों को एक नई आश्वस्ति प्रदान करता है। हमारा सौभाग्य है कि देश की आवादी का इस सबसे बड़ा राज्यत्तर प्रदेश पचीस करोड की आवादी हमारे देश की सिराज्य में निवास करती है। और यहाँ वीरों की भूमी है। बताते चले कि सर्शस्त्र सेना महुत्सव के दोरान नवीनतम आधुनिक तक्नीक पर आधारित हतियार प्रणारियों को देखा जा सकता है। इसके साथ ही शर्शस्त्र सेना महुत्सव में विभिन हेलिकॉप्टर युद्धा भ्यास और विमान उद्वारा फ्लाइपास भी देखने को मिलेगा। यह महुत्सव तीन से पांच सितंबर तक सूरिया खेल परिसर एक लखनव में आयोजित किया जा रहा है। इसके साथ इस खबर में बस अतना ही देश और दुनिया की बाकी तमाम बड़ी और लेटेस्ट अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें इंडिया पबलिक खबर की यूट्यूब चैनल को और बल आइकन दबाना बलकुल ना भूले। झाल को और बलकुल ना भूले।